मेरे एक सब्सक्राइबर हैं और आपने कमेंट बॉक्स में पूछा कि there has been या it has been क्या है, तो आइए फ्रेंड्स उनकी कंफ्यूजन को खत्म करते हैं। वैसे तो have been या हैज बीन के बहुत सारे यूजेस हैं और मैंने इस पर कई वीडियोस बनाए हैं, लेकिन जब हम बात there has been plus a noun की करें, यानी जब आपका स्ट्रक्चर ये हो, आपका सब्जेक्ट there या इट हो, उसके बाद लिखा हो have been या हैज बीन, फिर कोई नाउन या किसी एडजेक्टिव के साथ नाउन, तो यहाँ have been या हैज बीन का मतलब होता है कोई एक्शन जल्द ही हुआ है या कोई चीज जल्द ही गुजरा है। जैसे अगर आपको कहना हो कि एक दिक्कत हो गई है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे it has been a problem. आप ये भी कह सकते हैं there has been a problem, यानी एक दिक्कत हो गई है, एक मुसीबत हो गई है। तो फ्रेंड्स आपने देखा कि इस सेंटेंस का सेंस है कोई एक्शन जल्द ही हुई है या जल्द ही घटित हुई है। हो सकता है आप यहाँ पर सोचे कि यहाँ देयर या इट का क्या यूज है, तो मैं आपसे कहूंगा यहाँ पर देयर या इट को हम कहते हैं डम्मी, जैसे डम्मी there या डम्मी it. Dummy के अलावा इनको इम्प्टी और आर्टिफिशियल भी कहते हैं, जैसे इम्प्टी it या इम्प्टी there, artificial it या आर्टिफिशियल there. अब सवाल है क्यों आर्टिफिशियल there क्यों या डम्मी there क्यों, तो मैं आपसे कहूंगा कि यहाँ देयर या इट का कोई मीनिंग नहीं है, क्योंकि यहाँ आपके सेंटेंस में कोई सब्जेक्ट नहीं है, इसलिए सब्जेक्ट के तौर पर देयर या इट का इस्तेमाल हुआ है। अगर आप डम्मी there या इट को लेकर कंफ्यूज रहते हैं तो मैंने इस पर एक खास वीडियो बनाया हुआ है। अगर आप वो वीडियो अभी तक नहीं देखे हैं तो मैंने उस वीडियो को आई के सिंबल में रखा है, जिसे आप आसानी से देख सकते हैं। तो आइए फ्रेंड्स कुछ एग्जाम्पल्स देखें ताकि आपको यह कंसेप्ट आसानी से समझ में आ सके। अगर आपको कहना हो कि एक गलतफहमी हो गई है तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे there has been a misunderstanding. आप ये भी कह सकते हैं it has been a misunderstanding. हो सकता है फ्रेंड्स आप सोचे कि कब हैज बीन बोलना है और कब have been बोलना है, तो मैं आपसे कहूंगा जब आपका नाउन प्लूरल हो तो आप कहेंगे have been. जैसे कुछ गलतफहमियां हो गई हैं, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे there have been some misunderstanding, यानी कुछ गलतियां हो गई हैं। तो अगर आपका नाउन सिंगुलर है तो आप कहेंगे हैज बीन, और अगर आपका नाउन प्लूरल है तो आप कहेंगे have been. अगर आपको कहना हो कि रोड पर एक हादसा हो गया है तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे there has been an accident on the road, यानी रोड पर एक हादसा हो गया है, एक एक्सीडेंट हो गया है। अगर आपको कहना हो कि एक मसला हो गया है तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे there has been an issue, यानी एक मसला हो गया है या एक समस्या हो गई है। अगर आपको कहना हो कि एक गलती हो गई है तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे there has been a misstep, यानी एक गलती हो गई है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूं कि यह टॉपिक आपको शानदार तरीके से समझ में आया। फ्रेंड्स अगर वाकई आपको यह कंसेप्ट समझ में आया तो क्या इस टॉपिक पर कुछ सेंटेंसेस कमेंट बॉक्स में लिखेंगे? कुछ सेंटेंसेस कमेंट बॉक्स में लिखें और मैं चेक करके बताऊंगा कि आपने सही सीखा या गलत। फिर मिलेंगे कुछ और अच्छा लेसन के साथ, तब तक के लिए बाय।